यूपी की कौशांबी जिला जेल में बंदियों को मिलने वाली कच्ची जली रोटियों से अब छुटकारा मिल गया है जेल प्रसासन ने रोटी बनाने की इलेक्ट्रोनिक रोटी मसीन लगवा दी है इस मसीन से एक घंटे में लगवा तीन हजार रोटियां बन जा रही है और यही नहीं भोजन को गरम रखने के लिए इंसुलेटेड बरतन की भी विवस्ता की गई है मसीन और बरतनों को किस तरह से ऑपरेट किया जाए इसकी बंदियों को ट्रेनिंग दी जा रही है और साथी साथ इस नई विवस्ता से भोजनाले में काम करने वाले जादत अर बंदियों को भी चुट्टी मिल जाएगी जुला जेल के करीब 20-25 बंदी अब तक रोटी के काम में लगाय जाते थे लेकिन अब केवल 10-12 बंदियों से ही काम चल जाता है आज से रोटी में करमर्शीन लग गया है और हमारे बंदी उसी पर रोटी बना रहा है और पहले जहां 25-30 बंदी लगते थे अब मुश्किल से जो है 10-12 बंदियों में काम हो जा रहा है और दूसरी बात की उनको गर्मी से भी निजात मिली है इस से जो है जब गैस जल्दे तो गर्मी ज़ादा उन्हें लगती थी अब गर्मी कम लग रही है तो हमें लाइक करें सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और हां बेल आइकॉन दबाना ना पूले ताकि हर ख़बर का अपडेट आप तक पहुंचे तुरंद आप हमें स्टार ट्विटर और फेस्बुक पर भी फॉलो कर सकते हैं हमारे आईटी है अट तरेट ज्यम्धी ड्यूस फ्लाश